Hello guys, welcome back. तो यार मैंने एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें मैंने Unboxing दिखाई थी आप लोगों को airtel4g hotspot की। तो उस वीडियो को आप लोगों ने काफ़ी अच्छा रेस्पॉन्स दिया एंड काफ़ी लोगों के कमेंट आए कि हमें JioFi को लेना चाहिए या फिर airtel4g hotspot को लेना चाहिए। तो गाइज़ मैं इस वीडियो में आपके लिए एक डिटेल्ड कंपैरिजन लेके आया हूँ airtel4g hotspot and JioFi के बीच में। तो आप वीडियो को लास्ट तक देखिए, I hope कि आपके लिए ये वीडियो ज़रूर यूज़फुल रहेगी। तो यार आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे दोनों यानी कि JioFi and airtel4g hotspot के लेटेस्ट मॉडल की। तो हम बात करने जा रहे हैं airtel4g hotspot के latest model BMR 422 की एंड JioFi के latest model JMR 541 की। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि फिजिकल स्ट्रक्चर कैसी है। तो गाइस जैसा कि आप अपनी डिस्प्ले पे देख पा रहे हैं दोनों फिजिकली सेम से ही लगते हैं देखने में, बट यहाँ पर छो, जो छोटा सा डिफरेंस है दोनों के बीच वो ये है कि airtel4g hotspot में फोर सिग्नल लाइट्स हैं, जबकि JioFi के अंदर थ्री सिग्नल लाइट्स हैं, जिसके अंदर की airtel4g hotspot में बैटरी सिग्नल है, नेटवर्क है, मैसेज है एंड वाईफाई सिग्नल है। उसके अलावा JioFi में बैटरी है, नेटवर्क है एंड वाईफाई है। बस यहाँ पर जो नहीं है वो है मैसेज का सिग्नल की अगर इस सिम पर कोई मैसेज आया है तो आपको पता कैसे लगेगा। तो airtel4g hotspot में वो लाइट बार बार ब्लिंक करती रहती है, जिससे कि आपको पता लग जाता है कि कोई मैसेज आया हुआ है एंड वो मैसेज अभी अनरीड है। सो, ये था नंबर वन फिजिकल डिफरेंस दोनों के बीच में। उसके बाद बात करते हैं हम दोनों के बीच बैटरी की। तो जो four G airtel4g hotspot की बैटरी है वो सत्ताईस सौ एम ए एच की है, जबकि JioFi की बैटरी तेईस सौ एम एच है। जबकि दोनों कंपनियां दावा करती है कि इनका जो बैटरी बैकअप है वो छः घंटे का है। तो आ, मैंने airtel4g hotspot and JioFi को दोनों को यूज़ में लेके देखा है, तो JioFi की तेईस सौ एम एच की बैटरी एयरटेल के 4G hotspot के ऑलमोस्ट सत्ताईस सौ एम एच बैटरी के बराबर काम करती है एंड लगभग छः घंटे का टाइम वो भी बैकअप दे देती है आपको। उसके बाद बात करते हैं कि हम एस सीरीज़ कौन कौन सी आती है airtel4g hotspot के साथ एंड JioFi के साथ। तो airtel4g hotspot के साथ यूएसबी केबल एंड हॉटस्पॉट, तो दो ही चीज़ें आती है, यहाँ पर कोई एडेप्टर इसके साथ नहीं आता। जबकि JioFi के साथ USB cable, hotspot and power adapter साथ आता है इसके साथ। अब उसके बाद हम बात करते हैं कि एक्सपेंडेबल मेमोरी कैपेसिटी कितनी है JioFi and airtel4g hotspot की। तो airtel4g hotspot की जो एक्सेप्ट एक्सपेंडेबल कैपेसिटी है मेमोरी की वो है थर्टी टू जी बी, जबकि JioFi की जो एक्सपेंडेबल मेमोरी कैपेसिटी है वो है सिक्सटी फोर जी बी। तो एक्सपेंडेबल मेमोरी कैपेसिटी मतलब हम इसके अंदर अलग से कोई डेटा कार्ड यानी कि मेमोरी कार्ड इंसर्ट कर सकते हैं एंड उसे यूज़ में ले सकते हैं। उसके बाद बात करते हैं हम सिम सपोर्ट की, तो Airtel 4G hotspot 2G, 3G and 4G सारी सिम को सपोर्ट करता है, जबकि JioFi ओनली 4G सिम को सपोर्ट करता है। एंड मैं यहाँ पर आपको आपकी सुविधा के लिए बता दूं कि हम एयरटेल के अंदर भी दूसरी सिम को यूज़ में ले सकते हैं एंड जियो फाई में भी ले सकते हैं, बट इसके लिए हमें पहले इन हॉटस्पॉट को अनलॉक कराना पड़ता है, जो कि लाइक का सॉफ्टवेयर होता है। हम किसी भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉलर जो कि मोबाइल्स की दुकान वाले होते हैं उनसे भी इसको अनलॉक करा सकते हैं। उसके बाद बात करते हैं कि दोनों के बीच प्राइस का डिफरेंस क्या है। तो मैं आपको एक मैक्सिमम प्राइस बताता हूं कि अभी इतने तक ये अवेलेबल है ऑनलाइन एंड मार्केट में भी। तो जो Airtel 4G hotspot है उसका प्राइस है बत्तीस सौ उनचास रुपये। ये मैंने आपको मैक्सिमम प्राइस बताया है, इससे ऊपर आपको नहीं मिलने वाला है एंड इससे कम मिल सकता है बट इससे ज़्यादा में नहीं मिलेगा आपको। तो बत्तीस सौ उनचास रुपये में Airtel 4G hotspot available है। एंड जो जियो फाई अवेलेबल है उसका जो मैक्सिमम प्राइस है वो वन फोर नाइन नाइन यानी कि चौदह सौ निन्यानवे रुपये मैक्सिमम प्राइस है जियो फाई का। उसके बाद आ, बात करते हैं हम मैन्युफैक्चरिंग की। तो भाई अगर हम एयरटेल की बात करें तो ये मैन्युफैक्चर हुआ है बीना टोल कंपनी से, जो कि एक चाइनीज़ कंपनी है, जबकि जियो फाई की मैन्युफैक्चरिंग कम्प्लीटली इंडिया में हुई है एंड कुछ पार्ट्स हैं इसके जो कि बाहर से इंपोर्ट किए गए हैं एंड ये इसका जो कम्प्लीटली डिज़ाइन है वो इंडिया का है। सो you know आज के टाइम में हम चाइनीज़ चीज़ों को बाइकआउट कर रहे हैं, तो प्रीफेरेबल ये रहेगा कि हम इंडियन चीज़ को लें जिसमें कि जियो फाई है जो कि टोटली इंडियन कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चर्ड है। एंड uh, अब हम बात करते हैं कि फाइनली uh, मैंने दोनों को यूज़ में लिया तो मेरे हिसाब से कौन सा अच्छा है। तो भाई मैं अगर आपको बात बताऊं तो अगर हम Airtel 4G hotspot लेते हैं, अगर उसके साथ कोई भी सिम नहीं मिलती है, फॉर एग्जांपल हम ऑनलाइन परचेज़ करते हैं तो वो हमें समथिंग तीन हज़ार के समथिंग आप एवरेज लगा सकते हैं, इतने में मिलता है, जिसके साथ आ, हमें कोई सिम भी अवेलेबल नहीं है, डेटा भी नहीं है। जबकि जो जियो फाई का फोर फोर जी हॉटस्पॉट है वो चौदह सौ निन्यानवे में है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ऑलमोस्ट बारह सौ के समथिंग का डिफरेंस हो जाता है दोनों के प्राइस रेट में। तो JioFi Airtel 4G hotspot से काफ़ी सस्ता भी है, लुक में भी उससे काफ़ी अच्छा लगा मुझे। बस यहाँ पर जो एक फीचर नहीं है वो मैसेजिंग मैसेज ब्लिंक का नहीं है, मैसेज सिग्नल नहीं है। बट हाँ उसके अलावा दोनों की स्पीड जो सपोर्ट है वो 150 फिफ्टी एम बी पी एस की है, जो, जो कि दोनों में सेम ही है। एयरटेल में भी इतनी है एंड उसमें भी इतनी है। बैटरी बैकअप दोनों का सेम है। एंड जो जो एक एडवांटेज जाती है जियो फाई के साथ वो ये है कि ये कम्प्लीटली इंडिया में मैन्युफैक्चर्ड है एंड जो इसका प्राइस रेट है वो उससे काफ़ी ज़्यादा कम है, यानी कि आप देख सकते हैं कि इसका Airtel 4G hotspot का ये फोर्टी परसेंट ही बच जाता है। तो गाइज़ ये थी आज की वीडियो, होप आपके लिए ये वीडियो यूज़फुल रही होगी। सो, आपके क्या व्यू है इन दोनों के बारे में तो मुझे कमेंट करके बताइएगा। इस वीडियो में बस इतना ही and again thank you guys for watching the video and stay tuned up with eduvaani.